अलु लो घंडेलो भिन्डी लो बेगन लो टमाटर के लो कडी लो बने लो alguna आलु लो अगर वीडियो अच्छा लगें तो लाइक करएं और अच्छा लगार नहभुवें कि ए सुना तु आमसे बात ने कुना करा ए उड़ानिया से पास ही लगा के मर जाए हां तो उड़ानिया फाड़ी थार गड़ियों फार दे आलू लो टमाटर लो किया लो कदू लो खीरे लो भिंडी लो बेगन लो आलू लो करारी धूप निकली है आज मैं या तो ना परसान हब है को अब लियालो त्यम लो फीरे लो अलू गंडेलो अब बहुत तेज़ धूप निध्वा निकली है पे आलू लो घंडेलो भिंडी लो वे गड़ान लो टमाटर लो अर्द्वी लो किया लो कदू लो अभी थोड़ा सा बदल हुआ है असमान में देखिए इसके पहले बहुत तेज धूप निकला था बहुत तेज हालु लो गंडे लो किया लो भिंडी लो पेगन लो टमाटर लो अलु लो कैसे हमारे वीडियो को लाइक कर दिजिए अभी जा करके थोड़ा सा मौसम सही हुआ है बहुत तेज धूप निकला था सुबा से लेके अभी तक थोड़ा सा बदल हुआ है दूख तो तब लगता है गहां सब्जी लेके जाता है और पैसे देना भूल जाता है सब गहांक ऐस अब लोग हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल के सब्सक्राइब कर दिए ताकि जो हमारे टार्विट है एक हजार सब्सक्राइबर का जल से जल में पूरा कर सकूं और साम होते होते देखे मौसम अच्छा बन गया है अब आया हो तो सारी सब्जी बेच के चला इसा मौशम होतों सब्समें भूत मज़ाएगा जूप तो बिल्कुल भी नहीं लगेगी हालो घंड़े लोटॉट। नहीं लोट प्रफलिया लोट। म एधर से बेचन हौं अब मुझे जाना है धर वेचने हैं घर भी मेरे वहते चीटी कि इधर मेरा उमेद है कि जल्दी सब्जी बिख जाएगा कि खीरे लो बैगन लो भिंटी लो आलू लो गंडे लो टमाटर लो निम्बू लो कि इतना अच्छा मौसम तो गाइस मौसम देख लो कितना बढ़ियां हुआ है कि सारा दीन तेज धूप निकला हुगा था अब जाकर के आसमान में काले काले बादल आ रही है और हावा भी चल रही है है इस अलक दो घर है उनके घर मुझे सब्जी देने जाना पुरेगा तो गाइस अभी एक गहां बोलके गया कि मरजा घर आई सब्जी लेनी है तो उनके घर जाना पड़ेगा इस पीड़ से थोड़ा सा अलक घर है वहां ऐसा लग लग तो यह उसके पास में मुझे जाना है सब्जी देने और देखे धान के खेती कि इतनी अच्छी दिख रही है तो आज गाइस मैं तो इधर से बेच के आया था गाइस इधर मुझे दो घर को सब्जी देने आना पड़ता है यह देखे ऐसा लगता है कि यह अमिजोन का जंगल है इधर से बेचने के बाद अब मुझे दो घर है वहाँ पर घूम के जाना पड़ेगा सब्जी देने अभी तो आंटी जी को सब्जी देने आया था तो बोले रोको में सब्जी लेनी है अब आज लगाया था तो तो सब्जी दे के आ गया अब जा रहा हूं घूम के जो गहां को देना होगा गाइस सब्जी में कमाई पहले बहुत था एक बारतर में 12 रुपय हरे मटर लेके आया था और 20 रुपय किलो भीक रहा था मैं 50 कर 3-3 किलो बेचा हूं और 500-600 रुपय राम से कमाई कर लेता था कि अब तो सब्सक्राइब लेके आपको एक सब्धी सब्सक्राइब किलो नहीं भीके जाएंगे तो गाइस आग मैं घूम के आगे हम इधर जर्दों गहां खेम को सब्धी देंगे और चले जाएंगे है जब मतालो टमाटर लो कि या लो खीर लो भिंड मेंडीयो बेगन लो अलुड लो निम्बू लों कि अलोगी अलों तो एसे है क कि चली सा आगी बताता हूं कुछ कहाक ना इतना जीद करता है ते दे रखके क्या करेगा ते रखराभी हो ना आरा भाई नहीं बारक आता है नहीं दे सकते हैं बड़ा को रहा है अंटी जी बोलके चली गए जब घाटे में सब्जी देना है तो उनको थोड़ी देंगी आसे भी गरिब गरिब मेरे कहां ह तो अभी इतनी सारी सब्जी बची है कुछ सब्जिया में ले कि आया घिया लेकि आया तिंडे लेकिया अब इतना सारा ले जाके साम को बेचुंगा जाखाए देखाए तो गईस सब्जी बेच के आया तारी बनवाया नहाया खाना खाया और सो गया अब थोड़ी-थोड़ी सब्जी बेचा होता तो बड़ी से बड़ी घर का मालिक होता है मुझे एक रील बनाना है Instagram के लिए Instagram के रील बनाके उसके बाद चला जाओंगा उसाभी बेचने तो गईच जा रहा हूं कपड़े चेंज करेंगे और Instagram के लिए एक रील बनाएंगी एक चुनरी वाला ओडियो है हां से लगाने वाला वो मुझे काफी अच्छा लगा था आप लोगों को तुभी अच्छा लगा निगा तो आप लोग जाए हमारे इस्टाइग्राम रिल पे जाके देख सकते हैं तो वैस आज के दिन इतना ही मिलेंगे नेक्ष्ट व्लोग में तब तक लिए नमस्कार आप लोग जाए हमारे इ